मैं पैसा हूँ, मैं नमक की तरह हूँ, जो जरूरी तो है, पर जरूरत से ज़ादा आपकी जिन्दगी का स्वाद बिगार सकता है मैं भगवान तो नहीं, पर लोग मुझे भगवान से कम भी नहीं मानते मुझे आप मरने के बाद उपर नहीं ले जा सकते पर जीते जी मैं आपको बहुत उपर ले जा सकता हूँ मैं नई रिष्टेदारियां पैदा कर देता हूँ पर असली और सची बिगार देता हूँ मैं कुछ भी नहीं पर मैं ही ये तै करता हूँ कि लोग आपको कितनी इज़द देंगे मैं सारे फसाद की जड़ हूँ पर फिर भी लोग मुझे पाना चाहते हैं मैं बोलता नहीं पर सब की बोलती बंद जरूर कर देता हूँ मैं पैसा हूँ कभी कबार कुछ लोग कुछ ऐसा कर जाते हैं देखने के बाद इंसानियत पर भरोसा और भी जादा बढ़ जाता है कुछ ऐसा ही किया डबली डबली फाइटर ट्रिपलेच ने एक्शली हुआ कुछ यूँ कि एक बच्चे को कैंसर था और उसके आखरी क्वाइश ये थी कि वो ट्रिपलेच के साथ फाइट लड़ना चाहता था ट्रिपलेच ने ना सिर्फ फाइट लड़ी बलकि उस छोटे से बच्चे के पंच से नीचे गिरके उसको विनर बनाके जो जेस्चर दिखाया वो काबिले तारीफ था जिसने मेरा तो दिल जीत लिया जरा देखिए गाइस आपको ट्रिपलेच के स्जेस्चर पर क्या कहना है कॉमेंट सेक्चन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब और लाइक मिलता अगली वीडियो में गाइस अगर आप अपनी कीमत यानि की वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए क्या आप जानते हैं चलिए आज मैं आपको बताता हूँ देखिए मान लीजिए कि अगर कोई मख्य सबजी तोलते वक्त सबजी के तराजू में बैठ जाए तो उसकी कीमत 10,000 रुपे के लगबग होगी इससे आप क्या समझे जानते हैं इससे आपको ये समझना है कि आप कहां पे बैठते हैं किसके साथ बैठते हैं यही आपकी वैल्यू यानि कि आपकी कीमत को निर्धारित करता है इसलिए अपनी सराउंडिंग्स को बड़े ध्यान से चुनिएगा ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलत अगली वीडियो में गाइज आपने अपनी जिंदगी में अभी तक कितने पोधे लगाए हैं गाइज आपको दरीपली जी के बारे में सुनके कैसा लगा कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे मेजिन वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलत अगली वीडियो में